नमस्कार बच्चों कैसे हो आप सबे मैं पार्नीर यासंध्या एलपी सवानी रिवर्साइड इंग्लिश मिडियम स्कूल डभोली ब्रांच से हिंदी की शिक्षिका आप सब का स्वागत करती हूं स्टांडर सिट्स सक्जैक हिंदी आज हम कहानी लेखन करेंगे पिछली बार हमने बातुनी कच्चुआ यह कहानी समझी है और आपने लिखी है आज हम बुद्धिमान कववा कहानी समझेंगे और आपको कहानी लिखनी है बच्चो हमने पिछली बार यह बातुनी कच्चुआ और हंस की कहानी समझी थी आज हम इसके पास में ये जो चित्र दिया गया है वह कहानी हम करेंगे वैसे तो आप सबको यह कहानी मालूम ही है आप सब यह कहानी जानते है और बच्चपन से इसको समझते आ रहे है तो आज हम फिर से एक बार नए नजरिये से इस कहानी को हम समझेंगे पहले आप इस कहानी में जो चित्र दिये गए है उसको आपको ध्यान से देखना है तो पहले हम देखेंगे कि यह कववा है एक डाल पे बैठा हुआ है यह गाउं का चित्र है यहाँ पे एक घड़ा भरा है जिसमें यह बड़ा सा घड़ा है उसमें थुड़ा पानी लगता है और यह गाउं के कुछ घर दिखाई देते हैं उसके बाद में हमें यह चित्र दिखाई देता है पानी इसमें कम है आजपास थोड़े बहुत कंकर है और यह कववा चोंच में कंकर लेकर पानी में डाल रहा है और तिसरे चित्र में देखिए कि कव्वा उड़ जाता है आस्मान का चित्र हमें दिखाई देता है यहाँ पे सिर्फ तीन चित्र दिये गए है चलिए तो अब हम कहानी की शुरुवात करते है यहाँ देखकर हमें एक चित्र को ध्यान में रखकर कम से कम हमें 4-5 वाक्या बनाने है तो चलिए अब हम कहानी शुरुव करते है एक कव्वा था एक बार उसे खूब प्यास लगी इसने उधर इधर उधर पानी की तलाश की देखो बच्चो टीचर जो बोल रहे है आप उसे ध्यान से सुनिये और समझे आप किसी भी तरह इस कहानी की शुरुवात कर सकते है जैसे की गर्मी की मौसम थी सब बहुत आकुल व्याकुल हो रहे थे एक कव्वा था उसे बहुत प्यास लगी थी इसलिए वह पानी खोजने के लिए इधर उधर जाने लगा पानी की तलाश करने लगा लेकिन उसे कहीं भी पानी नहीं मिला फिर क्या होता है अब हम दूसरे चित्र पर आते हैं आखिर उड़ते उड़ते वह एक जोंपड़ी के पास पहुचा हमें दूसरे चित्र में एक जोंपड़ी दिखाई दे रही है वहां एक बड़ा घड़ा दिखाई दिया उसने उस जोंपड़ी के पास मैडान में एक बड़ा पानी से बड़ा घड़ा दिखाई दिया लेकिन उसमें पानी ज्यादा नहीं है कम है घड़े में पानी बहुत कम था यानि कि पानी बहुत नीचे था उसमें कववे की चोंच नहीं जा रही थी यानि कि पानी तक कववे की चोंच जा नहीं रही थी इसलिए वह घड़े का पानी नहीं पी सकता था ठीक है? फिर क्या होता है? हम देखेंगे, हम हम लिखेंगे कि कववा आसपास देखता है और पानी उपर लाने का वह उपाई सोचने लगता है वहाँ आसपास में थोड़े बहुत कंकर पड़े हुए थे उसने एक-एक कंकर घड़े में डालना शुरू किया फिर क्या होता है कंकर घड़े में डालने के कारण कंकर घड़े में डालने के कारण पानी घड़े के मुह तक आ गया कववे ने घड़े का पानी पीकर अपनी प्यास बुझाई उसने उसकी जो प्यास लगी थी उसे जो जोरो की प्यास कववे को लगी थी तो कववा पानी पीकर अपनी प्यास बुझाता है वह जी भर कर पानी पीता है और तीसरे चित्र में देखे कि वह खुश होकर आस्मान में उड़ जाता है। बच्चों इस कहानी से हमें क्या सिख मिलती है कि आपत्ती आने पर हमें धीरज रखनी चाहिए। जब हमें कोई मुश्कीली आती है तो हमें नासी पास नहीं होना है, हमें दुखी नहीं होना है। लिकिन उस आपत्ती से निकलने का हमें हमेशा उपाई सोचना चाहिए। और उपाई सोचने के लिए हमें बहुत सारी धिरज भी रखनी चाहिए। और फिर कोई क्या करता है अपनी बुद्धी का उप्योग करता है तो इसी तरह हमें भी मुसिबत आने पर हमें हमारी बुद्धी का उप्योग करना चाहिए। इस चित्रपाठ में बुद्धि मानी से काम लेने वाला कववा हमें यह सीख डेटा है कि हमें हमेशा धीरज रखनी चाहिए और हमारी बुद्धि का उपयोग करना चाहिए हम जब भी मुश्किली में धीरत से काम लेंगे धैर्य से काम लेंगे अपनी बुद्धी का उप्योग करेंगे तो हम किसी भी समस्या पर विजय पा सकते हैं हम मुश्किली का हल निकाल सकते हैं बच्चों हमारी कहानी यहां पर समाप्त होती हैं आपको यह कहानी तो आती ही है लेकिन आपको अपने तरीके से अपने वाक्य बना कर छोटे मोटे वाक्य बना कर अपने नोटबुक में लिखने हैं और यह कहानी पूर्ण करनी हैं आपको अगर 10-20 वाक्यों में भी यह कहान आप लिख सकते हैं तो आप लिखो ठीक है बच्चो बच्चो हमें इस साल कहानी लेखन तो लिखनी करना ही है हमारे हमारी पुष्टक में यह देखिए पेज नमबर फोर इसमें भी आपको यहां चित्र दिये गए है और इस चित्र को ध्यान में रखते हुए आपको कहानी लिखनी है तो देखिए कि इस कहानी में हमें कितने चित्र दिये गए है हमें छे चित्र दिये गए है और हमें इस कहानी को हमारे तरीके से लिखनी है देखिए यहाँ यह दूसरी कहानी है और इस कहानी का हम नाम क्या रखेंगे कववा और लोमडी यह देखिए पहले चित्र में कववा है या और ये एक पूरी लेकर एक डाल पिर बैठा हुआ है वहाँ पे ये लोमड़ी आती है और कववे को फुसला कर उसको गित गाने के लिए कहती है फिर क्या होता है कववे के चोंच से वह पूरी नीचे गिर जाती है और वहा क्या ये जो कववा है ये जो लोमड़ी है वहाँ पूरी खा जाती है यह कहानी हमने हर बार सुनी है लेकिन इस कहानी में ऐसा नहीं है इस कहानी में यह बुद्धी मान कववा है हमें चित्र को पहले ध्यान से देखना है और फिर हमें इस कहानी को समझना है चलो बच्चों तो अब हम कहानी शुरू करते हैं एक बार एक कववे को एक रोटी मिली या फिर पूरी एक पूरी मिलती है वह पूरी लेकर उड़ता हुआ एक पेड़ की डाल पर बैठ जाता है है न देखे ये बैट गया है इतने में एक लोमडी पेड़ के नीचे आई उसकी नजर कववे की पूरी पर पड़ जाती है उसके मुँ में पानी आने लगता है लोमडी को वह पूरी चाहिए और वह उसे खाना चाहती है और उसने सोचा कि कववे को मुर्ख बनाकर उसकी पूरी में ले लूगी फिर क्या होता है कि लोमडी ने कववे से कहा कववा भईया कववा भईया कोई गाना सुनाए न आपका गाना सुने मुझे बहुत दिन हो गए कितना मीठा गाते है आप लोमडी ने सोचा कि कववा तो मुर्ख है और वह अपनी प्रशनशा सुनकर गाना शुरू कर देगा यह देखे यह तीसरा चित्र है और यह चौता चित्र है जिसमी लोमडी कववे को गाना गाने के लिए कह रही है फिर क्या होता है यह देखे पांचवा चित्र कौवा लोमडी की चाला की समझ जाता है उसे लगा कि लोमडी उसकी पूरी पानी के लिए यहां नाटक कर रही है और उसने क्या किया अब वह मुर्क नहीं बनने वाला उसने अपनी चोच से पूरी को अपने पंजे में पकड़ लेता है और फिर जोर जोर से वह काउं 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 गाने लगता है फिर क्या होता है ऐसा वह मन ही मन में बोली और अरे ऐसा अब वह कौवा करने लगा काउं काउं करने लगा तब वह लोमडी निराश हो गई वह देखकर लोम्री को आश्चर्य भी हुआ कि अरे यह कववा तो समझदार लगता है कि हर अब कववा मुर्क नहीं रहा वह भी समझदार हो गया है ऐसा मन में वह सोचती है और उसकी चाला की नाकाम्याब हो जाती है इसलिए वह निराश होकर चलने लगती है फिर उस कववे ने मजे से अपनी पूरी खाई सचमुच अपनी जूटी बढ़ाई सुनकर हमें गुमरह नहीं होना चाहिए इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें कभी भी किसी भी तरह की प्रशंशा सुनकर हमें खुश नहीं होना चाहिए कोई अगर हमारी जूटी करता है तो हमें उसकी बातों में नहीं आना चाहिए बच्चों आपको यह दोनों कहानियों में पूरी तरह से समझ आही गई होगी तो अब हम यहीं पे स्टॉप होते हैं हम अगले सप्ता फिर मिलेंगे तब तक के लिए जय हिंद